हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? मस्त हो, स्वस्थ हो, ठीक हो? तो प्यारे बच्चों, इस सेशन में हम लोग पढ़ेंगे बात सीधी थी पर। ये कविता हम लोगों ने पढ़ ली, उम्मीद करता हूँ समझ में आ गई होगी। अब पढ़ेंगे हम लोग बात सीधी थी पर। यह कविता कुंवर नारायण जी की है और यह कहाँ से ली गई है, कोई दूसरा नहीं है। इसमें दो चीज़ों के मध्य द्वंद्व है, कथ्य और माध्यम के मध्य द्वंद्व उकेरता है और साथ में भाषा की सहजता की बात भी करता है। मतलब कहने का मतलब क्या है, कवि कहता है कि जिस प्रकार से किसी बात को कहने के लिए निश्चित शब्दों का प्रयोग किया जाता है, उसी प्रकार जैसे किसी पेंच को ठोकने के लिए एक निश्चित खांचे की जरूरत होती है। जैसे कोई कील ठोकना है और उसे थोड़ी से ऐसे गाड़ देते हैं ना, ठोक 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 करके, तो उसके लिए एक खांचा, एक छिद्र निश्चित होता है। जिस प्रकार किसी बात को कहने के लिए एक निश्चित शब्दों का प्रयोग किया जाता है। अब कवि ने यहाँ कथन, अपनी बात और माध्यम में द्वंद्व उकेरते बादशाह की सरल एवं सहजता की बात की गई है। कवि कहता है कि मेरी बात बहुत ही सीधी और सरल थी। एक बार मैं भाषा के चक्कर में, बनावटीपूर्ण भाषा के चक्कर में मैं अपनी बात को फंसा चुका था। कवि कह रहा है मैं जो कवि पाठकों को जो मैं कहना चाहता था वह बात बिल्कुल सरल एवं सहज थी, लेकिन मैं बनावटीपूर्ण भाषा के चक्कर में अपनी बात को भाषा में फंसा चुका था। अब मैं अपनी बात को पाने की कोशिश में भाषा को उल्टा पुल्टा, तोड़ा मरोड़ा, घुमाया फिरा। मतलब कहने का तात्पर्य क्या है, कवि जो बात कहना चाहता था पाठकों को वह बात बिल्कुल सरल थी, लेकिन बनावटीपूर्ण भाषा के चक्कर में उसे फंसा चुका था। अब कवि ने अपनी भाषा को प्राप्त करने के लिए शब्दों को इधर उधर, वाक्यों को इधर उधर, उल्टा पलटा, तोड़ा मरोड़ा, मतलब शब्दों को इधर उधर किया, वाक्यों को इधर उधर किया। क्यों किया कि या तो बात बन जाए या मैं भाषा से बाहर आ जाऊं, क्या तो मेरी बात बन जाए जो मैं पाठकों को कहना चाहता हूं, क्या तो वो मैं कह दूं, समझ में अच्छे से कह सकूं, मैं अच्छे से मैं बात को बना सकूं वापस से जो सरल भाषा थी, या मैं भाषा के चक्कर में जो फंस गया था उससे मैं बाहर निकल आऊं। लेकिन इससे भाषा के साथ साथ बात और भी पेचीदा कठिन हो गई। लेकिन जैसे ही मैंने शब्दों को इधर उधर किया तो मेरी बात थी, भाषा के साथ साथ मेरी बात और भी अत्यधिक उस भाषा में फंस चुकी थी, कठिन हो चुकी थी। ये व्याख्या है जो मैंने बताया, केवल वही लिखा है, एक बार आप पढ़ लीजिएगा, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ये ध्यान रखना एग्जाम की दृष्टि से महत्वपूर्ण है। किस बोली का प्रयोग किया गया है, खड़ी बोली, छंदमुक्त कविता है, साथ साथ में पुनरुक्ति प्रकाश अलंकार है, ये बहुत महत्वपूर्ण है। टेढ़ी फंसना, पेचीदा होना मुहावरे का प्रयोग किया गया। नेक्स्ट है, सारी मुश्किलें, मुश्किल को धैर्य से समझे बिना मैं पेंच को खोलने की बजाय बेहतर है उसे कसता चला जा रहा था। कवि कह रहा है मैं जो मेरे सामने जो समस्या थी, मेरी बात भाषा में उलझ चुकी थी, मैंने उसे बिना धैर्य के समझे बिना ही जिस प्रकार से किसी पेंच को खोलने की बजाय बेतरीके से बिना समझे उसे कसता जाएंगे, कसता जाएंगे, कसते जाएंगे तो उसकी अंत में एक चूड़ी मर जाएगी। वही मेरे साथ हुआ है। मेरी बात और भी ज़्यादा कठिन होती हुई चली गई। अब ऊपर से तो मुझे सरल लग रही थी, लेकिन मुझे समझ में नहीं आ रहा था मैं क्या कहना चाह रहा हूँ।
क्योंकि इस करतब पर मुझे साफ सुनाई दे रहा था तमाशबीनों की शाबाशी, और जो दर्शक, जो तमाशबीन मुझे देख रहे थे वो मुझे वाह वाह, जो मैं, जो मैंने करतब दिखा रहा, जो जादूगरी दिखा रहा था, उसके लिए मुझे वो शाबाशी दे रहे थे, लेकिन वो शाबाशी नहीं थी, वो मेरा मजाक या व्यंग्य उड़ा रहे थे। अब कवि कहता है अंत में वही हुआ जिसका मुझे डर था, क्या कि जोर जबरदस्ती से बात की चूड़ी मर गई और वह बादशाह बेकार घूमने लगी। जिस प्रकार से किसी पेंच को खोलने की बजाय हम उसे कसते जाएंगे कसते जाएंगे तो पेंच की चूड़ी मर जाएगी और फिर वो किसी प्रकार का किसी मतलब का नहीं रहेगा, फिर उसे जबरदस्ती से एक जगह ठोक दी जाएगी। उसी प्रकार मेरी बात भी उस भाषा में, चमत्कारपूर्ण भाषा में बेकार ही घूमने लगी, ना तो मुझे समझ में आ रहा था कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं। व्याख्या देख लीजिएगा, जो मैंने समझाया वही लिखा है प्यारे बच्चों, इसका स्क्रीनशॉट ले लो और पढ़ लेना बाद में। खड़ी बोली हिंदी छंदमुक्त कविता का ये ध्यान रखना, उर्दू तत्सम शब्दावली का प्रयोग किया गया है और बात को पेंच की तरह बताने के कारण यहाँ उपमा अलंकार है, ये ध्यान आपको रखना है। हार कर मैंने उसे कील की तरह उसी जगह ठोंक दिया, अंदर से न तो उसमें कसा होता न। कहने का मतलब क्या है, जब पेंच की चूड़ी मर जाती है, जब पेंच की चूड़ी मर जाती है तो हम लोग क्या करते हैं, उसको एक प्लास्टिक एक गिट्टी होती है ना, उसमें लगाकर उसको ठोक देते हैं। इसी प्रकार मैंने भी अपनी बात को वहीं की वहीं छोड़ दिया। हार कर मैंने कील की तरह उसी जगह वैसे की वैसे ठोक दिया, उसे छोड़ दिया है। अब वह बात ऊपर से मुझे ठीक ठाक नजर आ रही थी, लेकिन अंदर से न तो उसमें कसा होता न उसमें ताकत थी, यानी मैं ही समझ में नहीं पा रहा था मैं क्या कहना चाह रहा हूं। बात ने जो एक शरारती बच्चे की तरह मुझसे खेल रही थी। अब देखो, अब जो बात है एक शरारती बच्चे की तरह मेरे से खेल रही थी, यानी मेरे पकड़ में नहीं आ रही थी वो। अब वह शरारती बच्चे की तरह, यहाँ मानवीकरण अलंकार है, अब वो खेल तो रही थी मेरे साथ, अब मैं जैसे पसीना पूछा तो वह एक बच्चे के रूप में, एक शरारती बच्चे के रूप में मुझसे पूछती है, क्या क्या तुमने भाषा को सहूलियत से बरतना कभी नहीं सीखा, यानी क्या तुमने भाषा का सरल एवं सहज ढंग से प्रयोग करना नहीं सीखा। अब देख लो, मानवीकरण अलंकार है, ठीक है। व्याख्या देख लीजिएगा आप लोग, और ये ध्यान रखना यहाँ पे बात का मानवीकरण किया गया है और ये तो सेम है ही। बात को कील और पेंच की उपमा देने के कारण यहाँ उपमा अलंकार किया गया और मुहावरों का प्रयोग किया गया है। ये थी हमारी कविता Baat Seedhi Thi पर। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को समझ में आ गई होगी, यानी कम समय में हमने बहुत अच्छे से पढ़ लिया होगा और समझ में भी आ गया होगा। अब जो व्याख्या मैंने समझा रखी एक बार उसे भी पढ़ लीजिएगा, और फिर भी थोड़ा सा कंफ्यूज रहे, मैंने जिन शब्दों को बोला है एक बार सुन लीजिएगा और फिर पढ़ लीजिएगा, सौ प्रतिशत आपको अच्छे से समझ में आ जाएगी। ओके प्यारे बच्चों, अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद, thank you so much.